ओम शांति। 1971 की अव्यक्त मुरली की श्रृंखला में ये मुरली है 21 एक उन्नीस सौ इकहत्तर ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 1971। इस मुरली का शीर्षक है अव्यक्त वतन का अलौकिक निमंत्रण। अव्यक्त वतन का अलौकिक निमंत्रण। आज बाप दादा बच्चों से कहते हैं, आज मिलने के लिए बुलाया है, आज बाबा को मिलने के लिए बुलाया है। ये अव्यक्त मिलन अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर ही मना सकते हो। बाबा कहते हैं ये जो अव्यक्त मिलन है, अव्यक्त स्थिति माना फरिश्ता स्थिति में स्थित होकर ही मना सकते हो, समझ सकते हो। आज देख रहे हैं कौन-कौन कितने शक्ति स्वरूप बने हैं। आप लोगों के चित्रों में नंबरवार शक्तियों का यादगार दिखाया हुआ है। शक्तियों की परख किन चित्रों द्वारा कर सकते हैं मालूम है? आपको अपनी शक्तियों को परखने का चित्र मालूम नहीं है। भिन्न भिन्न नंबरवार शक्तियों का यादगार बना हुआ है। बाबा कहते हैं आपको अपने शक्तियों के परखने का चित्र नहीं मालूम है कि आपके अंदर कितनी शक्तियां थी, आप अभी उसे परख नहीं पाते हो। भिन्न भिन्न नंबरवार शक्तियों का यादगार बना हुआ है। अपना चित्र भूल गए हो, बाबा कहते हैं अपना ही चित्र भूल गए हो। शक्तियों के चित्रों में भिन्न भिन्न रूप से और फिर भुजाओं के रूप में नंबरवार शक्तियों का यादगार है। उन चित्रों में कहाँ तक कितनी भुजाएं कहाँ तक दिखा कितनी दिखाते हैं। कोई अष्ट शक्तियों को धारण करने वाली बनती हैं, कोई उससे अधिक, कोई उससे भी कम। बाबा कहते हैं ये जो शक्तियाँ दिखाई जाती हैं ना, देवियों के दुर्गा दुर्गा माँ के चित्र दिखाए जाते हैं, तो बाबा कहते हैं कोई अष्ट शक्तियों को धारण करने वाली बनती हैं, कोई उससे भी अधिक, कोई उससे भी कम। कहाँ चार भुजाएं, कहाँ आठ भुजाएं, कहाँ सोलह भी दिखाते हैं नंबरवार। तो आज देख रहे हैं हर एक ने कितनी शक्तियों की धारणा की है। बाबा आज बच्चों को देख रहे हैं हर एक ने कितनी शक्तियों की धारणा की है। मास्टर सर्वशक्तिमान कहलाते हैं ना। मास्टर सर्वशक्तिमान अर्थात <clears throat> सर्व शक्तियों को धारण करने वाले। अपने शक्ति स्वरूप का साक्षात्कार होता है। अव्यक्त वतन में हर एक को शक्ति रूप में देखते हैं तो क्या दिखाई देता होगा? वतन में भी बाप दादा की अलौकिक प्रदर्शनी है। उनके चित्र कितने होंगे? आपके चित्र गिनती में आ सकते हैं, लेकिन बाप दादा के प्रदर्शनी के चित्र गिन सकते हो। बाबा कहते हैं बाबा के पास अलौकिक प्रदर्शनी है, तो बाबा के जो बाबा कहते हैं बाबा के पास प्रदर्शनी के चित्र गिन सकते हो। बाप दादा निमंत्रण देते हैं, निमंत्रण देने वाला तो निमंत्रण देता है, आने वालों का काम है पहुंचना। बाप दादा आप सभी से करोड़ गुना ज़्यादा खुशी से निमंत्रण देते हैं। हर एक को अनुभव हो सकता है। अव्यक्त स्थिति का अनुभव कुछ समय लगातार करो तो ऐसे अनुभव होंगे जैसे साइंस द्वारा दूर की चीज़ें सामने दिखाई देती हैं। बाबा कहते हैं अव्यक्त स्थिति का अनुभव कुछ समय लगातार करो कि आप फरिश्ता बने हुए हो, माना अपनी फरिश्ता स्थिति का अनुभव कुछ समय तक लगातार करो तो ऐसे अनुभव होगा जैसे साइंस द्वारा दूर की चीज़ें सामने दिखाई देती हैं। ऐसे ही अव्यक्त वतन की एक्टिविटी यहाँ स्पष्ट दिखाई देगी। बुद्धि बल द्वारा अपने सर्वशक्तिमान के स्वरूप का साक्षात्कार कर सकते हैं। वर्तमान समय स्मृति कम होने के कारण समर्थी भी नहीं है। व्यर्थ संकल्प, व्यर्थ शब्द, व्यर्थ कम हो जाने के कारण, व्यर्थ हो जाने के कारण, बाबा कहते हैं व्यर्थ बढ़ने के कारण समर्थ नहीं बन पाते हो। व्यर्थ को मिटाओ तो समर्थ हो जाएंगे। पुरुषार्थ के भिन्न भिन्न स्वरूप वतन में हर एक देखते रहते हैं। बाबा कहते हैं पुरुषार्थ के भिन्न भिन्न स्वरूप वतन में हर एक के देखते रहते हैं। कौन कितना पुरुषार्थ करा बाबा देखते रहते हैं। बहुत अच्छा लगता है। हर एक अपने आप को इतना नहीं देखते होंगे जितना वतन में हर एक के अनेक रूप देखते हैं। बाबा कहते हैं आप बच्चे अपने आप को इतना नहीं देखते होंगे जितना बाबा वतन में हर एक बच्चे को देखते हैं, अनेक रूप देखते हैं। आप लोग भी एक दिन खास अटेंशन होकर देखना कि सारे दिन में मेरे कितने और कैसे रूप हुए, फिर बहुत हंसी आएगी। बाबा कहते हैं आप लोग भी एक दिन खास अटेंशन होकर देखना कि सारे दिन में मेरे कितने और कैसे रूप हुए, फिर बहुत हंसी आएगी भिन्न भिन्न पोज देखकर। आजकल एक के ही बहुत पोज निकालते हैं, तो अपने भी देखना, अपने बहुरूपों का साक्षात्कार करना। वतन में आने की दिल तो सभी की होती है, लेकिन अपने आप से पूछो जो ब्राह्मणपन के कर्तव्य करने हैं वह सभी किए हैं। बाबा कहते हैं वतन में आने की दिल तो सभी की होती है, लेकिन अपने आप से पूछो जो ब्राह्मणपन के कर्तव्य करने हैं, जो ब्राह्मण बाना बाबा ने जो श्रीमत दी है ब्राह्मणों की, वह सभी किए हैं। सर्व कर्तव्य संपन्न करने के बाद ही संपूर्ण बनेंगे। अब का समय ऐसा चल रहा है जो एक एक कदम अटेंशन रखकर चलने का है। अटेंशन ना होने के कारण पुरुषार्थ के भी टेंशन में रहते हैं। एक तरफ वातावरण का टेंशन रहता है, दूसरे तरफ पुरुषार्थ का भी टेंशन रहता है। इसीलिए सिर्फ एक शब्द ऐड करो, अटेंशन। बाबा कहते हैं एक तरफ वातावरण का टेंशन रहता है, वातावरण है, बाबा मिल नहीं पा रहा है, ऐसा वातावरण है, ऐसा वायुमंडल है, तो हम पुरुषार्थ नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी तरफ पुरुषार्थ का भी टेंशन रहता है कि पुरुषार्थ भी नहीं हो पा रहा है। इसीलिए बाबा कहते हैं सिर्फ एक शब्द ऐड करो, अटेंशन, फिर यह बहुरूप एक ही संपूर्ण रूप बन जाएगा। इसीलिए आप कदम कदम पर अटेंशन। सुनाया था ना कि आजकल सर्व आत्माएं सुख और शांति का अनुभव करने चाहती हैं, ज़्यादा सुनने नहीं चाहती। बाबा कहते हैं सारी आत्माएं शांति और सुख का अनुभव करना चाहती हैं, ज़्यादा सुनना नहीं चाहती। अनुभव कराने के लिए स्वयं अनुभव स्वरूप बनेंगे, तब सर्व आत्माओं की इच्छा पूर्ण कर सकेंगे।
दिन प्रतिदिन देखेंगे जैसे धन के भिखारी भिक्षा लेने के लिए आते हैं, वैसे शांति के अनुभव के भिखारी आत्माएँ भिक्षा लेने के लिए तड़पेंगी। बाबा कहते हैं जैसे धन के भिखारी आते हैं भिक्षा लेने के लिए, भिक्षा दो, धन दे दो, कितना मांगते हैं धन कितने, तो बाबा कहते हैं ऐसे शांति के अनुभव की भिखारी आत्माएँ भिक्षा लेने के लिए तड़पेंगी। अब सिर्फ एक दुख की लहर आएगी तो जैसे लहरों में लहराती हुई आत्माएँ वह लहरों में डूबती हुई आत्मा एक दिन के का भी सहारा ढूंढती है। बाबा कहते हैं एक लुक की लहर आएगी जैसे लहरों में लहराती हुई आत्माएँ, लहरों में डूबती हुई आत्मा एक तिनके का भी सहारा ढूंढती हैं। ऐसे ही आप लोगों के सामने अनेक भिखारी आत्माएँ ये भीख मांगने के लिए आएंगी। किस चीज़ की? शांति की। तो ऐसे तड़पती हुई अब भिखारी प्यासी आत्माओं की प्यास मिटाने के लिए अपने को अतीन्द्रिय सुख व सर्वशक्तियों से भरपूर किया हुआ अनुभव करते हो। बाबा ने कहा जो ऐसी तड़पती हुई भिखारी प्यासी आत्माएं आपके सामने आएंगी, उसके लिए आपने अपने आप को अतीन्द्रिय सुख से, अतीन्द्रिय सुख से संपन्न किया है, सर्वशक्तियों से भरपूर समझते हो। सर्वशक्तियों का खजाना, अतीन्द्रिय सुख का खजाना इतना इकट्ठा किया है जो अपनी स्थिति तो कायम रहे लेकिन अन्य आत्माओं को भी संपन्न बना सको। बाबा कहते हैं सर्वशक्तियों का खजाना, अतीन्द्रिय सुख का खजाना इतना इकट्ठा किया है जो अपनी स्थिति तो कायम रहे लेकिन अन्य आत्माओं को भी संपन्न बना सको। सर्व की झोली भरने वाले दाता के बच्चे हो ना। अब यह दृश्य बहुत जल्दी सामने आएगा। डॉक्टर लोग भी कोई को इस बीमारी की दवाई नहीं दे सकेंगे, तब आप लोगों के पास ये औषधि लेने आएंगे। धीरे धीरे आवाज़ फैलेगा कि सुख शांति का अनुभव ब्रह्मा कुमारियों के पास मिलेगा। बाबा कहते हैं धीरे धीरे ये आवाज़ फैलती जाएगी कि सुख और शांति का अनुभव ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियों के पास मिलेगा। भटकते भटकते असली द्वार पर अनेकानेक आत्माएं आकर पहुंचेंगी। जब बहुत भटक जाएंगे तो असली द्वार पर अनेक आत्माएं पहुंचेंगी। तो ऐसे अनेक आत्माओं को संतुष्ट करने के लिए स्वयं अपने हर कर्म से संतुष्ट हो। संतुष्ट आत्माएं ही अन्य को संतुष्ट कर सकती हैं। अब ऐसी सर्विस करने के लिए अपने को तैयार करो। ऐसी तड़पती हुई आत्माएं सात दिन के कोर्स के लिए भी ठहर नहीं सकेंगी। बाबा कहते हैं संतुष्ट आत्माएं ही अन्य को संतुष्ट कर सकती हैं। अब ऐसी सर्विस करने के लिए अपने को तैयार करो। ऐसी तड़पती हुई आत्माएं सात दिन के कोर्स के लिए भी नहीं ठहर सकेंगी। तो उस समय उन आत्माओं को कुछ ना कुछ अनुभव की प्राप्ति करानी होगी। जो बहुत तड़पती हुई आत्माएं होंगी तो वो सात दिन का कोर्स भी नहीं कर पाएंगी। तो बाबा कहते हैं जब वो आए तो उन्हें आपको कम समय में ही अनुभव कराना है। इसीलिए कहा है आप अपने ब्राह्मणपन के कर्तव्य को संपन्न करने के लिए अपने को संपूर्ण बनाते रहो।
आप समझा कौन सी सर्विस करनी है? जब तक आप व्यक्त में बिज़ी हो, बाप दादा अव्यक्त में भी मददगार तो है ना। बाबा कहते हैं जब तक आप व्यक्त में बिज़ी हो, बाप दादा अव्यक्त में भी मददगार हैं। हिम्मतें बच्चे मददे बाप। बाबा कहते हैं हिम्मत बच्चे करते हैं और मदद कौन करता है? बाबा करते हैं। तो बताओ ज़्यादा बिज़ी कौन होगा? जैसे शुरू में वतन का अनुभव कराते थे ना, ऐसे अनुभव करते थे। तो बाबा कहते जो ध्यान में जाने वालों से भी अच्छा होता था, बाबा अभी भी अनुभव कराओ। बच्चे बाबा से कहते हैं बाबा अभी भी अनुभव कराओ, अनुभव करो, बुद्धि का विमान तो है ना। कोई कोई बच्चे कोई बात की बहुत जिद करते हैं तो बाप को कहना कहना मानना पड़ता है। अब अनुभव करने की ज़िद करो। बाबा कहते हैं अब किस चीज़ की ज़िद करो? बाबा से बाबा अनुभव कराओ, अनुभव करने की ज़िद करो। अच्छा, ये थी हमारे बाबा की 1971 की ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी की बहुत सुंदर मुरली। अब एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। इसमें बाबा कहते हैं जैसे धन के भिखारी, बहुत अच्छी एक पॉइंट हम इसमें देखेंगे पूरी मुरली का सार। तो बाबा कहते हैं जैसे धन के भिखारी भिक्षा लेने के लिए आते हैं, वैसे शांति के अनुभव के भिखारी आत्माएं भिक्षा लेने के लिए तड़पेंगी। तो ऐसे जैसे लहरों में लहराती हुई आत्माएं व लहरों में डूबी हुई आत्माएं एक तिनके का भी सहारा ढूंढती हैं, ऐसे ही आप लोगों के सामने अनेक आत्माएं अनेक आत्माएं भीख मांगने के लिए आएंगी, शांति की भीख मांगने के लिए आएंगी। तो ऐसी तड़पती हुई प्यासी आत्माओं की प्यास मिटाने के लिए अपने को किस चीज़ से संपन्न करना है? अतीन्द्रिय सुख से, माना आत्मिक स्थिति से संपन्न करना है और सर्व शक्तियों से संपन्न करना है। तो बाबा आज बच्चों में देख रहे हैं कौन सी किसमें कितनी शक्तियां हैं। किसी के पास कोई अष्ट, बाबा कहते हैं किसी को अष्ट भुजाएं दिखाई जाती हैं, तो किसी की चार ही, तो किसी की कम, किसी की सोलह, इससे भी अधिक। तो बाबा कहते हैं पुरुषार्थ अनुसार ये शक्तियाँ बच्चों को प्राप्त हैं और उसी अनुसार उनकी शक्तियाँ दिखाई जाती हैं। तो बाबा कहते हैं इतना अपने को नहीं जानते हो, इतना बाबा हम लोगों को वतन से देखते हैं। हर एक बच्चे का बाबा के पास रजिस्टर है, इतना बाबा हम सभी बच्चों को देखते हैं। तो ये थी हमारे बाबा की इक्कीस एक उन्नीस सौ इकहत्तर की मुरली। आप सभी बाबा के बच्चों को बाबा की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। हमारे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को हम सभी बच्चों की तरफ से याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।